Find the dimension of find dimensions of constants of constants in Van der Waal equation, Van der Waal Waal's equation, W double A है ना, हाँ ठीक है, समझ में ही बात नहीं आई। इसमें कांस्टेंट की डायमेंशन निकाली तो सबसे पहले आप कहेंगे तो, तो ये नाम ही डरवा रहा है, डर लिखा वान डर, इससे डर, तो नाम ही डरवा रहा है। पहले इसका मतलब समझ लीजिए, वैसे उस मतलब से कोई मतलब है नहीं। देखिए एक होती है चार्ल्स लॉ, बायस लॉ और गैसेस लॉ, आपने पढ़े होंगे शायद अगर टेंथ लेवल में। हाँ, तो उसमें गैस इक्वेशन पढ़ाई गई PV is equal to R T. ये आइडियल गैस इक्वेशन है जो हर कंडीशन में तीनों लॉज को फॉलो करे, वो आइडियल गैस इक्वेशन है। आइडियल गैस इक्वेशन में जो आइडियल गैस की प्रॉपर्टी होती है उसमें कहा जाता है कि आइडियल गैस के जो मॉलिक्यूल हैं उनमें आपस में कोई फोर्स नहीं लगता है, ठीक है, बड़े दार्शनिक टाइप के होते हैं, आदर्श होते हैं, उनको Hindi में भी आदर्श कहा जाता है, ठीक है। तो Van der Waals साहब ने आइडियल गैस इक्वेशन को रियल से कंपेयर किया। उन्होंने कहा देखिए भैया ये एक बर्तन है, इसमें आइडियल गैस भरी हुई है ना, तो ये एक दूसरे पे कोई फोर्स नहीं लगेगा, नेट फोर्स इनमें क्या है मॉलिक्यूल पे जीरो है, ठीक है। लेकिन इन्होंने कहा रियली में होता क्या है कि जैसे ये वाला मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल में चारों तरफ मॉलिक्यूल इसके हैं, तो चारों तरफ जब मॉलिक्यूल होंगे तो नेट फोर्स कितना काम करेगा, जीरो। भाई अगर चारों तरफ से आप खड़े हैं, कोई आपका ये कान खींचे, कोई ये कान, कोई नाक, कोई ये, कोई चुटैया ऊपर पैर नीचे, तो आप पे नेट फोर्स कितना काम करेगा, जीरो। आप खड़े रहेंगे, नो प्रॉब्लम, आओ खींचो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ये मॉलिक्यूल यहाँ पर आ जाए इस गैस के दीवार के पास, तो अंदर तो मॉलिक्यूल उसको घसीट रहे हैं, लेकिन इधर मॉलिक्यूल तो प्रेजेंट नहीं है, तो क्या आप नेट फोर्स जीरो होगा? यानी अब वो दीवार पे जाके टकराएगा तो उसका प्रेशर चेंज हो जाएगा। तो उन्होंने कहा आइडियल गैस में जो पी ए होता है ना, ये पी ए नहीं होता है, ये चेंज होता है, P plus A upon V square होता है। ये यहाँ, ये कहाँ से आया वो बात की बात है, समझ में ही बात नहीं आई। तो उन्होंने प्रेशर को बोला कि यहाँ जब प्रेशर जाएगा वो चेंज हो जाएगा, वो ये वाला प्रेशर नहीं होगा जो यहाँ पे होगा, यहाँ पे प्रेशर कितना होगा, P plus A upon V square होगा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, दूसरे वी में उन्होंने क्या चेंज किया, देखो उन्होंने कहा ऐसा, देखिए <clears throat> ideal gas में कहा जाता है कि गैस के मॉलिक्यूल्स का जो साइज होता है वो नेग्लिजिबल होता है, ठीक, नेग्लिजिबल हो गया। लेकिन Van der Waals साहब ने कहा कि कुछ तो होता है ना, कि जैसे मान लिया ये बर्तन है, इसका वॉल्यूम we है, तो अब बताइए गैस मॉलिक्यूल को चलने के लिए कितनी जगह मिली है, यानी वी वॉल्यूम मिला है। अगर वी वॉल्यूम है तो गैस मॉलिक्यूल को चलने के लिए वी वॉल्यूम अवेलेबल है, वही यहाँ वी इस्तेमाल किया गया है। अच्छा, मान एक कमरा है, कमरे का कुछ वॉल्यूम है, ठीक है, इस कमरे में आपको छोड़ दिया जाए और आप उड़ते हैं, मान लिया <clears throat> ऐसे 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 आप उड़ते हैं, तो आपको चलने के लिए कितनी जगह है? ठीक है, ठीक है, आप थोड़ा सा खा पी के सेहत बढ़ा लीजिएगा, आप छत के बराबर लंबे हो जाओ, इतने चौड़े इतने मोटे, और आप घुसे खड़ा कर दिया जाए, हमका दौड़ो उड़ो, उड़ पाओगे? क्यों?
वॉल्यूम है।
क्योंकि आप भी तो कुछ वॉल्यूम घेरे हो, जितना वॉल्यूम आपने घेर रखा है उतने में तो आप दौड़ नहीं सकते। तो उन्होंने कहा कि आइडियल गैस में कहा जाता है कि गैस के मॉलिक्यूल का वॉल्यूम नेग्लिजिबल होता है, लेकिन रियल गैस की बात करें तो कुछ तो होता है ना। तो अगर हम मान लें इस बर्तन का वॉल्यूम V है और गैस मॉलिक्यूल ने कितना वॉल्यूम घेर रखा है, तो अब बताइए गैस मॉलिक्यूल को चलने के लिए कितना वॉल्यूम अवेलेबल है, तो V माइनस बी होना चाहिए।
तो v minus v
तो ये उन्होंने कहा कि B वॉल्यूम क्या है, B उस गैस के मॉलिक्यूल का वॉल्यूम है जो उसने खुद घेर रखा है। भाई माले कमरे में आपको चलने के लिए बहुत स्पेस है, उड़ो खूब कस के, और एक हाथी छोड़ दिया उड़ने वाला आपने इसमें, इतना लंबा हाथी, उतना चौड़ा, उतना ऊंचा हाथी, उड़ो, कहाँ उड़ पाएगा? ऐसे करेगा तो लड़ जाएगा उसका, ऐसे नहीं कर पाएगा। तो जितना आप वॉल्यूम घेरोगे उतने में तो आप चल नहीं सकते। तो उन्होंने कहा बी वॉल्यूम उस गैस ने घेरा है, इसलिए अगर बर्तन का वॉल्यूम we है और बी उस गैस के मॉलिक्यूल का वॉल्यूम है तो इतना वॉल्यूम अवेलेबल होगा। समझ में आई बात? ये Van der Waals का मतलब था, ये आपके सिलेबस में आगे नहीं है, लेकिन चूंकि यहाँ है इसलिए मैं समझा दिया, ठीक है। अब इसके कॉन्स्टेंट्स हैं ए और बी, इनकी डायमेंशन आपसे पूछ रहा है। हमें वहाँ एक्सप्लेन नहीं करना एग्जाम में कि Van der Waals क्या होता है। आपसे उन्होंने कहा कि find the dimensions of constants in van der Waal equation. तो 90% के केस में Van der Waal equation वो देंगे, और 10% के केस में अगर हम जैसा गंजा टीचर कोई खोपड़ी खोपड़ी खुजाने वाला मिल गया तो वो नहीं देता है, वो कहता है Van der Waal equation अपने आप याद करो। अब देखो ध्यान से, ये क्या है? प्रेशर है। तो प्रेशर में क्या ऐड कर सकते हैं आप?
वॉल्यूम हो ही नहीं सकती यार।
हमने ये नहीं कहा क्या नहीं हो सकती है, क्या हो सकती है, यानी कि ये चीज क्या लिखी हुई है।
Pressure pressure
बस भाई लॉ ऑफ होमोजेनिटी क्या कहती है कि अगर मैं कहूं कि dimension of A upon V square क्या होगा, भाई क्या लिख रहा हूं, तो आप कहेंगे ये किसके इक्वल होगा, डायमेंशन ऑफ पी के इक्वल होगा।
Equal to dimension of
नहीं समझे? बस यही कॉन्सेप्ट है। अब आपको ए का डायमेंशन निकालना है, dimension of A is equal to dimension of P into dimension of V square. P की डायमेंशन क्या होती है, M L inverse one T inverse two, और वी स्क्वायर की भाई वी की एल क्यूब होती है, और उसके ऊपर आपने क्या चढ़ा रखा है, स्क्वायर चढ़ा रखा है, तो एल टू पावर सिक्स हो जाएगी। एल टू पावर सिक्स जब इसके साथ आएगी तो ये क्या बन जाएगा, M L to power five T की पावर माइनस टू। समझ में आ गई बात? अच्छा, अब यहाँ पे आओ, ये क्या चीज़ है, ये वॉल्यूम है, तो वॉल्यूम में क्या माइनस कर सकते हैं? वॉल्यूम, ये वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम अलग होता है, वॉल्यूम अलग होता है। वॉल्यूम तो आवाज़ होती है, ये वॉल्यूम है। तो यानी कि बी की डायमेंशन किसके इक्वल होगी? वी के बराबर हो जाएगी। तो आप लिखेंगे dimension of B is equal to dimension of V, बोले तो एल क्यूब। तो इस प्रकार से कभी-कभी ये क्वेश्चन आता है कि आप डा-, जो Van der Waal equation है उसके कॉन्स्टेंट्स की डायमेंशन निकालिए, ठीक है। तो हमने कहा कि 90% केस में ये क्वेश्चन दिया जाता है और 10% केस में नहीं दिया जाता है। इसे नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।